अबने आपको पता होगा कि हमारी जू सरकार बनी थी इनके नेतुत में वो 9 अगस्ट 2022 में बनी थी और 15 अगस्ट को मुख्यमंत्री जी ने एलान किया था ये किसका विजन था ये किसकी सोच थी तो जो मुख्यमंत्री कहता था कि असंभव है नौकरी देना उसको हमने एक आप से विकास के काम किये, नेने नीती लाएं, टुरिजम डिपार्टमेंट हमारे पास था, हमने टुरिजम पॉलिशी लाया, IT Department राज्यत कोटाइब में था, हम लोगों ने जो है IT policy लाई, और भी कई जो policies हैं, हम लोगों ने लाने का काम किया, sports policies हम लोगों ने लाने का काम किया, जो खेलेगा उसको भी नौकरी मिलेगा सरकारी और जो पढ़ेगा उसको भी नौकरी मिलेगा, सिक्षा विवाग किसका राष्टी जनतादल के पास था, हमारे मंत्रियों ने लगतार जो है नौकरिया देने का काम किया, और ये 17 महीने में जो काम हुआ है, इतिहासिक काम हुआ है, जो आज तक पूरे देश में ने हुआ है, और ये भाजपा और नितिश जी की तो सरकार 17 साल भी रहें, तो 17 साल बनाम 17 महीने, जो काम हुआ, एक विभाग में वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने का काम किया, एक विभाग में एक दिन जो है, सत्तर दिनों के अंदर, जो है, दो लाग से भी उपर, जो है, हम लोगों ने निक्तिया पत्र वितरन करने का काम किया, ये तिहासिक काम में किसी भी और अब तक हम लोगों के सरकार ने लगभग जो है जो गवर्णर ने भी जो स्पीच दिया अभी 26 जनुवरी को तो सारे तीन लाग से उपर की बात कहीं उन्होंने नौकरिया दिया तो किसके राज में हुआ किसका विजन था तो कहीं ना कहीं से जो लोग कहते थे कि इनके ल आप लोग सब लोग जानते हैं कि जो भी बाते यह चैह रहे हैं इनको खुदिभी नहीं पता हाला कि में कोई व्रीपण्तिगार्ण तिपनी नहीं करना चाहते हैं और हम इतना अपने लोगों को आशफ्व लेकिन एक बात इस पस्टूप से मैं कह देना चाहता हूँ कि अभी खेल शुरू हुई है अभी खेल भाकी है और मैं जो कहता हूँ वो करता हूँ और आप लिख के ले लिजे जन्ता दल युनाइटेड जो पार्टी है दो हजार चौबिस में ही खत्म हो जाएगी ये निश् खेल शुरू हुआ है खेल बाकी है अभी इन लोग जो भी करें लेकिन मेरा स्पस्ट रूप से मानना है कि जन्ता हमारे साथ है और हमारा साथ देगी और हम तो भाजपा के लोगों को भी धन्यवाद देते हैं शुब कामनाय देते हैं चलो जन्ता दल युनाइटेड को अपने मजबूर कर दिया उनको किस चीज़ की मजबूरी थी ऐसी क्या तरक देंगे उनके साथ के सही होगी पूछ रहें तरक क्या देंगे सिक्षा विवस्था में सुधार जो आप तक नहीं हो पाया था कॉलिटी ओफ एड्यूकेशन चिकित्सा में अस्पतानों को बहतर करना जोजगार देना आर्थिक नयाय देना स्वाहिम साय समूह के मांदेव को दुगुना कराना पॉलिसीज लाना तो इससे सोच रहे थे क कि भाई यह नौजवान है हमें तरह साल से मुक्रमंत्री हैं अब तक यह काम सत्रा सालों में भाजपा के साथ डबल इंजन में रह करके नहीं कर पाएं और यह डिप्टिस्यम होकर के हैं इनकी राज़त के मंत्रियों ने इतना काम कर दिया तो यह पच्छ नहीं रहा होगा आपका क्या रहा गया इस सरकार में जो आपने दसलाग की बादा किस किस ने बाकी रहा गया जो आपने नहीं कर पाएं और हम आपको बता दें पिछले दो कैबिनेट से पब्लिक हेल्ट कैडर का फाइल इन लोगों ने रोक रखा है जिसमें लगबग एक लाग से भी उपर न्युक्तिया हैं हम लोग ने पास भी किया सारी चीज़ें लेकिन इन लोग कैबिनेट में नहीं आने दे रहें दो कैबिनेट से नहीं आने दे रहें चाया आशा वरकर का भी है ये भी आने वाला जल्दी तो हम लोग तो देके काम में विश्वास रखते हैं हम लोग तो राद राद भर घुम करके चापा भी मार्द ने का काम किया है कहीं कमी हो तो उसको दुरूस्त करने का काम क्या है मंदारी से काम किया धर्म निभाया लेकिन अभी तो खेला बाकिए आज भले ही लोग ओथ ले लें लेकिन कितना दिन यह लोग रहेंगे इनको कुछ निपकर कि अब रोगों ने बड़े उम्मीदों के साथ बनाया था और किस उद्देश के साथ बनाया था वह निटीश कुमार जी समय ने बताने का है किया यह गये हैं इन्होंने इसकी हत्या की है तो जनता इसका जबाब देगी सम्राठ चौधरी बाब सरपे मुरेठा बांद के गूम रहे थे कि इनको अब देखे इस पर क्या टिपनी कुरानी बात होनी चाहिए कौन क्या कहता था यह क्या हुआ नहीं हुआ अब यह तो सारा करेंगे जनता के साथ तरीके से विधान सभावे भासन दे रहेते जहां मंच पर जा रहेते कुछ ऐसे एक्टिविटी थे उनको लेकर पुरा बिहार में चर्चा था आपके कुनके साथ कैबनेट में रहे हो मंत्री रहे हर दगा आप तो जानी रहे जब नितीश कुमार जी हमारे साथ होते थे मंच से हम लोग बाते करते तो कि यहां की नितीश कुमार जी को भाट करते हैं में ऐसके बाद भाट वातना सुरू किया उतक उपडिसकार वगाय शुरू कि यह सब भूलता है कोई बीजेपी को क्या कहेंगे, बीजेपी के लोगों को, बीजेपी के लोगों को शुपकाम नहीं, इससे ज्यादा भी हम पुछ रहे हैं, अरे इंडिया गट बंधन मजबूत है, ठीक है, जो होता है अच्छे के लिए होता है, उन्होंने कहा था कि हम बढ़ जाएंगे, दुब